नमस्कार दोस्तों, स्वागत है फिर से एक और नया वीडियो में। सो फ्रेंड, ये एक LG का 24 इंच का LED TV है और इसका प्रॉब्लम देखिए यहाँ पे प्रेस दिखा रहा है और इसका जो एनवलप है ये पूरा गायब हो चुका है। तो इसका मतलब है कि पिक्चर्स जो है ये काफ़ी जूम हो चुका है, यानी कि काफ़ी बड़ा हो गया पिक्चर का साइज़, जिसका चलते कुछ पिक्चर आप देख नहीं पा रहे हो, कट जाता। तो पिक्चर का साइज़ काफ़ी बड़ा हो चुका है, तो स्क्रीन कवर नहीं कर रहा, इससे ज़्यादा हो गया। तो ऐसे में देखिए एक LG TV है, तो यही जानेंगे इस वीडियो में। अगर आपका साथ भी ये प्रॉब्लम्स हो रहा है तो इस प्रॉब्लम्स को आप कैसे सही करोगे और इस प्रॉब्लम्स का सोल्यूशन कैसे करते हैं, ये सब कुछ जानेंगे इस वीडियो में। वीडियो को कंप्लीट एंड तक देखिएगा। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है संजय। चैनल पर अगर पहली बार है तो सब्सक्राइब करके साथ में नोटिफिकेशन बेल प्रेस करना ना भूले, क्योंकि मेरा इस चैनल पर ऑलवेज आपको TV and DTH related videos का अपडेट मिलते रहता है। सो गाइस, चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। दोस्तों, ये एक LG का 24 इंच का टीवी है और इस पर प्रॉब्लम ये है कि इसका जो स्क्रीन का साइज़ है काफ़ी बड़ा हो चुका है, यानी कि जूम ज़्यादा हो चुका है स्क्रीन का। तो ऐसे में आप पिक्चर्स वगैरह जब देखते हो तो कंफर्टेबल फील नहीं होता, क्योंकि पिक्चर्स काफ़ी अलग टाइप से लगता है, काफ़ी बड़ा लगता है। तो इसके लिए सबसे पहले आपको आपका टीवी का रिमोट लेना ज़रूरी है। टीवी का रिमोट पे आपको एक बटन मिलेगा, सेटिंग्स या फिर मेनू, ठीक है। सेटिंग्स, मेनू, होम, इस तरह से अलग अलग बटन्स रहते हैं। तो फिलहाल ये वाला जो रिमोट मैंने लिया हुआ है इस पर सेटिंग्स लिखा हुआ है, देखिए यहाँ पर। तो सेटिंग्स, मेनू या होम इस तरह से रहेगा कुछ। तो सेटिंग्स बटन को प्रेस करने के बाद आपको यहाँ से पिक्चर्स पे आना है। तो आप मेनू प्रेस करो चाहे होम प्रेस करो, तो इसके बाद पिक्चर्स पे आना है। पिक्चर्स पे आने के बाद यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलेगा एक्सेप्ट रेशियो। तो एक्सेप्ट रेशियो पे आपको कर देना है क्लिक, और यहाँ से आपको अलग-अलग साइज रहता है पिक्चर का, जो अलग-अलग साइज रहता है, जो साइज आपको यहाँ से सिलेक्ट करना है। तो यहाँ से आप सिक्सटीन इस टू नाइन को सिलेक्ट करेंगे, क्योंकि सिक्सटीन इस टू नाइन बिल्कुल स्क्रीन फिट होता है, चाहे वो जितने इंच का ही टीवी हो आपका। तो सिक्सटीन इस टू नाइन अगर आप सिलेक्ट करते हो, एक्यूरेट आपका स्क्रीन का साइज़ का बराबर होता है, जिससे पिक्चर परफेक्ट आता है। देखिए यहाँ पर मैंने सिक्सटीन इस टू नाइन सिलेक्ट किया और आप देखिए यहाँ से मेरा जो एनवलप गायब हो चुका था वो लिमिटेड अब वापस आ चुका है, यानी कि मेरा पिक्चर का साइज़ जो है एकदम बिल्कुल सही स्क्रीन का फिट हो गया। अब यहाँ से कोई पिक्चर्स मेरा यहाँ से गायब नहीं हो रहा है। तो ये एक छोटा सा स्टेप इसे फॉलो करके आप भी प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हो, आपका भी किसी भी टीवी का। ठीक है, दोबारा एक बार करता हूँ। यहाँ से आपको क्या करना है, सेटिंग्स या मेनू बटन को प्रेस करना है, पिक्चर्स पे जाना है, फिर यहाँ से आपको एक्सेप्ट रेशियो पे आना है। यहाँ से एक्सेप्ट रेशियो को ओके करना है। यहाँ से एक्सेप्ट रेशियो को ओके करने के बाद यहाँ से सारे आपको ऑप्शंस मिल जाएंगे। तो आपको यहाँ से सिक्सटीन इस टू नाइन वाला ऑप्शन को सिलेक्ट करना है, आपका प्रॉब्लम हो जाएगा सॉल्व। तो यहाँ से देखिए मेरा प्रॉब्लम हो चुका है सॉल्व। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ ये छोटा सा वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को एक लाइक करें, चैनल पर नया है तो चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं दोस्तों फिर से एक और नया वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।